प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं mahesh kumar vaid और आप देख रहे हैं NJP haryana. आज बात करते हैं 5 फरवरी को गुरुग्राम में हुए CONGRESS कार्यकर्ता सम्मेलन की। अगर राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो इस सम्मेलन में लोकसभा चुनाव लड़ने की लंबे समय से तैयारी कर रहे पूर्व मंत्री captain ajay singh yadav और उनके बेटे रेवाड़ी से विधायक chiranjeev rao दूर रहे। कुछ और भी ऐसे चेहरे थे जो नहीं दिखाई दिए, जो नहीं पहुंच पाए, लेकिन माहौल बता रहा था कि पूर्व मुख्यमंत्री bhupinder singh hooda और प्रदेश अध्यक्ष उदयभान की जोड़ी किसी की उपस्थिति और अनुपस्थिति पर ध्यान दिए बिना आगे बढ़ चुकी है। यह जोड़ी अपना संदेश देने में कामयाब भी रही। संदेश था, जिसे हमारे साथ चलना हो चले, नहीं चलना हो वह बेशक दूर रहे, लेकिन हम चल पड़े हैं। इसका क्या नफा नुकसान रहेगा यह तो भविष्य बताएगा, लेकिन सम्मेलन में हुड्डा और उदयभान ने लोकसभा चुनाव का आगाज कर दिया है। गुड़गांव लोकसभा के चुनाव का आगाज हुड्डा और उदयभान दोनों ने ही यह भी सीधे तौर पर स्पष्ट कर दिया कि आगामी लोकसभा चुनाव में पार्टी का एक प्रमुख एजेंडा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मुख्यमंत्री रहते हुए साढ़े नौ वर्ष में हरियाणा में हुए विकास कार्य भी होंगे। डॉक्टर मनमोहन सिंह के समय केंद्र सरकार की मदद से हुए तब के कामों को भी गिनवाया जाएगा। गुरुग्राम में इन्हीं विकास कार्यों का गुणगान होगा। भाजपा को बैकफुट पर धकेलने के लिए हर कांग्रेसी को सत्ता से सवाल पूछने के लिए प्रेरित किया जाएगा। ऐसा किया भी गया। सरकार से सवाल पूछे गए। भाजपा सरकार ने एक इंच मेट्रो क्यों नहीं चलाई? गुरुग्राम का सरकारी अस्पताल कहाँ पर है? बस स्टैंड कहाँ पर है? हुड्डा ने सवाल किया कि सरकार ने लोगों को कैसे फैमिली आईडी, प्रॉपर्टी आईडी व भ्रष्टाचार के मकड़जाल में फंसाया हुआ है। उदयभान ने फर्जी वोट बनवाने तक के आरोप लगा दिए। दोनों नेताओं ने कहा कि टिकटार्थी बूथ कमेटियों का गठन करें और फर्जी वोट कटवाएं, नए वैलिड वोट बनवाएं, जनता के सामने CONGRESS सरकार के समय हुए कामों का लेखा जोखा रखें और बीजेपी जेजेपी की ओर से किए जा रहे झूठे वादों की पोल खोले। हरियाणा की अर्थव्यवस्था पर भी सरकार को घेरा। हुड्डा ने कहा कि उनके कार्यकाल में यहाँ की अर्थव्यवस्था टॉप गियर में आगे बढ़ रही थी, लेकिन इन्होंने बैक गियर लगा दिया है। मंच संचालन कर रहे CONGRESS के कार्यकारी अध्यक्ष जितेंद्र भारद्वाज ने संतुलन साधने में अपनी कला दिखाई और जरूरत के हिसाब से उन अन्य नेताओं को भी मंच पर बुलाया और बोलने का मौका दिया जो हरियाणा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा के और स्थानीय स्तर पर उनके हाथ मजबूत करने में मददगार बन सके। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपनी जनसभा में उन सभी वादों को भी दोहराया जो वह अक्सर हर जगह करते रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर पूर्व मुख्यमंत्री की ओर से किए गए वादों को देख सकते हैं। हुड्डा का गणित स्पष्ट है, नए वादे और पुराने किए गए काम मतदाताओं के बीच उनके नाम की स्वीकार्यता बढ़ाएंगे।
bhupinder hooda और उदयभान ने केंद्र व राज्य में CONGRESS सरकार के समय की बड़ी उपलब्धियां भी लोगों के साथ साझा की। आप अपनी स्क्रीन पर उन उपलब्धियों को भी देख सकते हैं। सम्मेलन में पहुंचे प्रमुख कांग्रेसियों के नाम भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। CONGRESS की ओर से उपलब्ध करवाई गई सूची काफ़ी लंबी है, हम आपको बोलकर बताएं उससे बेहतर है आप खुद एक नज़र इस पर डाल लीजिए। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि bhupinder singh hooda ने उसी गुरुग्राम से चुनाव प्रचार का शानदार आगाज किया है जिसे भाजपा का गढ़ कहा जाता है। यह भी कह सकते हैं कि गैर जाट क्षेत्र में हुड्डा ने अपनी पकड़ दिखाने का अच्छा प्रयास किया है, लेकिन ताकतवर भाजपा को देखते हुए CONGRESS की असली ताकत तब नजर आती जब दूर रहे चेहरे भी पास होते। हुड्डा को इसकी पहल करनी चाहिए, दूसरे नेताओं को भी इसकी चिंता करनी चाहिए। विचारधारा के लिए लड़ने वालों को अपनी सत्ता से अधिक CONGRESS की सत्ता की चिंता करनी चाहिए। फिलहाल हरियाणा में ऐसा कम नजर आ रहा है। captain ajay singh yadav कल रांची में थे राहुल गांधी के साथ। वह खुद को हुड्डा से दूर नहीं बताते, लेकिन उनकी अनुपस्थिति इसलिए अहम थी, इसलिए चर्चा में थी क्योंकि वह तीन चार दिन पूर्व CONGRESS में दम घुटने और कुछ नेताओं के मनमानी करने जैसे बयान देकर राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में रांची पहुंच गए थे। लेकिन ऐसा मानने वालों की कमी नहीं है जो ये चाहते हैं कि भारत जोड़ो के साथ साथ हरियाणा में CONGRESS जोड़ो की भी जरूरत है। अब तो ऐसा लगने लगा है कि कैप्टन कहीं एसआर के गुट में न चले जाएं। कुछ लोगों ने तो उनके भाजपा में जाने की अटकलें भी शुरू कर दी है। एसआर के गुट के तीनों नेता कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला और किरण चौधरी इन दिनों अपना संदेश अलग से दे रहे हैं। उन्हें हुड्डा का सब कुछ मुट्ठी में रखने का अंदाज पसंद नहीं है। हमें लगता है कैप्टन कह बेशक रहे हो कि उनके हुड्डा से कोई मतभेद नहीं है, मगर अब यह स्पष्ट सा दिख रहा है कि कैप्टन फिर bhupinder hooda से दूरी बना रहे हैं। इसके पीछे की वजह है संगठन में उनकी पूछ कम होना। खैर, यह CONGRESS का अंदरूनी मामला है, CONGRESS जाने और उनके नेता जाने। आपने मेरी बातें ध्यान से सुनी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।